नमस्कार कक्षा 10वीं वाले छात्र, जल्दी से अपना गणित विषय का मासिक टेस्ट पेपर, मासिक मूल्यांकन पेपर, मासिक परीक्षा पेपर देख लीजिएगा। ये हमारा बिल्कुल रियल वाला मासिक टेस्ट पेपर है और आपको इस टेस्ट पेपर का फुल सॉल्यूशन इसी वीडियो में मिलने वाला है। इस टेस्ट पेपर का पूर्णांक 20 अंकों का होने वाला है। समय 45 मिनट का, मतलब 45 से लेकर एक घंटे में आपको इस टेस्ट पेपर को सोल्व करके देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, इस टेस्ट पेपर का हमारा पहला प्रश्न दिया जिसमें सही विकल्प का चयन करके लिखना होगा, जो आपकी परीक्षा में आपके टेस्ट में 2 नंबर के पूछे जाने वाले हैं। पहला आपका दिया है, किसी श्रेणी का प्रथम पद 7 दिया है तथा सर्वांतर आपको दिया माइनस दो, तो प्रथम 4 पद आपको ज्ञात करना है। प्रथम कितने? 4 पद आपको निकालना होगा, ठीक है। A, A plus D, A plus two D और A plus three D, A plus four D, इसके माध्यम से आप प्रथम 4 पद निकाल सकते हैं। तो इसमें आपको राइट आंसर लगाना होगा ए वाला, ठीक है, 7 5 3 1। और दूसरा देख लीजिएगा, दूसरे में आपको क्या करना है, एक्स का मान आपको ज्ञात करना होगा। क्या करना है, एक्स का मान आपको ज्ञात करना होगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आप सभी के सामने आ दिया गया है, आप सभी को सब कुछ यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिएगा, ए डी आपको दिया है, यहाँ पर एक्स मतलब कुछ नहीं दिया है, एक्स आपको दिया है और डी बी आपको दिया है और ए ई आपको दिया तथा आपको ई सी आपको दिया है, ठीक है। मतलब आपको सभी यहाँ पर दिए गए, तो आपको त्रिभुज का सूत्र लगाकर इसका मान निकाल सकते हैं। तो मैं डायरेक्ट इसका आंसर आप सभी को बता देता हूँ। तो दूसरे में आपको राइट आंसर लगाना होगा बी वाला चार, चार आपको राइट आंसर लगाना होगा, क्योंकि यहाँ पर एक्स का मान हमारा 4 आ जाएगा। दूसरा प्रश्न देख लीजिएगा, दूसरे प्रश्न में आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करके लिखना होगा, तो ये भी आपके टेस्ट में 2 नंबर के पूछे जाने वाले हैं। पहला देख लीजिएगा, यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद थ्री प्लस टू एन हो तो श्रेणी का प्रथम पद आ, क्या होगा। श्रेणी का प्रथम पद, प्रथम मतलब पहला पद आपको निकालना होगा, ठीक है। तो प्रथम पद हमारा आ, ये निकालना है, तो इसमें आपको राइट आंसर लिखना होगा पहले में 5। क्या लिखना है, पहले में आपको 5 आपको राइट आंसर लिखना है, ठीक है। तो इसका प्रथम पद हमारा 5 आ जाएगा। और दूसरा दिया है, दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव क्या होता है, ये आपको बताना होगा। तो दूसरे का आंसर आप सभी लगा लीजिएगा, दूसरे में आपको लिखना होगा समान। क्या लिखना है, समान आपको लिखना है। तीसरा प्रश्न देख लीजिएगा, तीसरे प्रश्न में आपको सत्य अथवा असत्य बताना होगा, जो आपके टेस्ट में 2 नंबर के पूछे जाने वाले। पहला आपका दिया है, यदि A B C, A P मतलब होता है समांतर श्रेणी में है तो तब बी बराबर A plus C upon two है, तो ये, आ, ये है क्या, बिल्कुल यहाँ पर है सत्य हो जाएगा, ठीक है।
और दूसरा हमारा दिया है, यदि एक त्रिभुज के दो कोण एक अन्य त्रिभुज के क्रमशः दो कोणों के बराबर हो तो त्रिभुज समरूप होते हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर होते सत्य हो जाएगा, ठीक है। और चौथा प्रश्न देख लीजिएगा, चौथे प्रश्न में आपको एक शब्द अथवा एक वाक्य में उत्तर आपको देना होगा, जो आपके टेस्ट में दो दो नंबर के पूछे जाने वाले हैं, मतलब एक और एक, दो नंबर हो गए आपके। तो इनके आंसर भी मैं आपको बता देता हूँ। पहला आपका दिया है पाँच दस पंद्रह के आठ पदों का योग क्या होगा, तो आपको पदों का योग जो सूत्र होता है हमारा वो आपको लगाना होगा और इसका पदों का योग आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको राइट आंसर लिखना है, क्या लिखना है, तो इसमें आपको राइट आंसर लिखना होगा यहाँ पर 180, ठीक है। तो पदों का योग हमारा एस बराबर हमारा हो जाएगा 180 हो जाएगा, ठीक है। और इसके साथ ही यहाँ पर हमारा दूसरा देख लीजिएगा, क्या सभी वर्ग समरूप होते हैं, तो इसमें आपको लिखना होगा सिंपल सा हाँ, हाँ आपको लिखना है। यदि आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप यस भी लिख सकते हैं। और पांचवा देख लीजिएगा, समांतर श्रेणी का प्रथम पद एवं सर्वांतर ज्ञात कीजिएगा, मतलब ए और तथा आपको डी आपको ज्ञात करना होगा, जिसका तीसरा पद आपको दिया है, ठीक है, तीसरा पद आपको दिया है पाँच और सातवां पद आपको दिया है नौ, तो सातवां पद आपको कितना दिया है यहाँ पर नौ दिया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर प्रथम पद ए तथा सर्वांतर निकाल सकते हैं। तो इसका उत्तर आपको बता देंगे किस प्रकार से आपको सर्वांतर और प्रथम पद निकालना होगा। छठा प्रश्न देख लीजिएगा, प्रथम सौ धन पूर्णांक संख्याओं का योग आपको ज्ञात करना है, योग आपको निकालना होगा, मतलब एस आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो आप इसका सूत्र लगाकर, जो हमारा योग वाला सूत्र है उसको लगाकर आप इसका मान निकाल सकते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन दिया हुआ आपके सामने, तो सूत्र भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सूत्र कौन सा है, तो इसमें आपको सूत्र लगाना होगा, कौन सा लगाना है, तो इसमें आपको लगाना होगा एस बराबर एन बटा दो, और इसके साथ ही कोष्ठक के अंदर बड़ा कोष्ठक हमारा हो जाएगा और two A plus N minus one कोष्ठक बंद, उसके बाद आपको लिखना होगा डी और बड़ा कोष्ठक हमारा बंद हो जाएगा, ठीक है। ये सूत्र लगाकर आप इसका मान निकाल सकते हैं, बहुत सिंपल सा है, तो इसका आंसर भी आप सभी को बता देंगे। <clears throat> सातवां प्रश्न देख लीजिएगा, सातवें प्रश्न में आपको क्या करना है, तो सातवें प्रश्न में आपको कोण ओ ए बी ज्ञात करना है। क्या करना है, कोण ओ ए बी आपको ज्ञात करना होगा। तो ये हमारा कोण का चिन्ह होता है, ठीक है, और ये हमारा त्रिभुज का चिन्ह होता है, ठीक है। आप सभी को पता होगा, ये हमारा कोण का चिन्ह हो जाएगा कोण, और ये हमारा त्रिभुज का चिन्ह हो जाएगा त्रिभुज, मतलब तीन भुजा वाला, तीन भुजा वाला त्रिभुज हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या करना आपको, आ, कोण ओ ए बी ज्ञात करना होगा, ठीक है, कोण ओ ए बी ये आपको ज्ञात करना है, तो इसका आंसर भी आपको बता देंगे। अब यहाँ पर हमारा आठवां प्रश्न देख लीजिएगा, आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय जिसको यहाँ पर बोला जाता है थेल्स प्रमेय का कथन लिखिए एवं प्रमेय को सिद्ध कीजिए। ये क्वेश्चन आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है, मतलब आपकी वार्षिक परीक्षा में 3 या 2 या फिर 4 नंबर का पूछा जाता है, इसलिए इसका आंसर भी आप पढ़ लीजिएगा। अब मैं आपको इस टेस्ट पेपर का फुल सॉल्यूशन बता देता हूँ। अब आप सभी छात्र इस टेस्ट पेपर का फुल सॉल्यूशन देख लीजिएगा। देखने के बाद आपको सोल्व भी करना है, ठीक है, हल भी आपको करना होगा अपने रफ कॉपी में, बट यहाँ पर आंसर देख लीजिएगा किस प्रकार से आपको हल करना होगा। तो जैसे कि हमने आपको पहले का आंसर बता दिया था, दूसरे का आंसर भी आप सभी देख लीजिएगा, तीसरे का आंसर भी आपको दिया हुआ है, और चौथे में आपको पहले में 180 लिखना होगा और दूसरे में आपको हाँ लिखना है, यस आपको लिखना है। अब यहाँ पर आप सभी पांचवें प्रश्न का उत्तर देख लीजिएगा, इस प्रकार से आपको सोल्व करना होगा, ठीक है, देख लीजिएगा। आपको डी मतलब सर्वांतर और प्रथम पद ए आपको ज्ञात करना होगा, पूरा आंसर देख लीजिएगा, ठीक है। और इसके साथ ही आपको छठे प्रश्न का आंसर हो जाएगा, जिसमें प्रथम सौ धन पूर्णांकों का योग आपको ज्ञात करना होगा। तो इस प्रकार से आपको योग ज्ञात करना है, पूरा आंसर देख लीजिएगा, ठीक है। और इसके साथ ही आप सभी को मिल जाएगा हमारा सातवें प्रश्न का उत्तर, पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक आप सभी पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा। इसके साथ ही जो हमारा आठवां प्रश्न पूछा गया था थेल्स प्रमेय लिख लिखिए, तो परीक्षा में इस प्रकार से पूछा जाता है, आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय लिखिए, या फिर परीक्षा में थेल्स प्रमेय भी आ जाती है, तो दोनों सेम ही है, तो आपको परीक्षा में इसी प्रकार से लिखना होगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक, इसको सिद्ध करके आपको लिखना होगा, तो नीचे आप सिद्ध भी देख लीजिएगा, इस प्रकार से आपको सिद्ध करना है, ठीक है। तो हमने आपको इस टेस्ट पेपर का फुल सॉल्यूशन बता दिया है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।